और कितनी महत्वता कलश की महाराज आप लोगों से भी निवेदा ने जिनके घर में ज्यादा रोग हो बिमारी हो ज्यादा तकलीफे आ रही हो कश्त बढ़ रहा हो बिमारियां बढ़ रही हो या भय लग रहा हो डर लग रहा हो रिदय चित्त में कहीं न कहीं आपको भय का भ कर उस जल को नीम के पेड़ के नीचे जानवरात्रे में नीम के पेड़ के नीचे सारी विध्याएं आज शक्तियां सारी देवी उस नीम के पेड़ के नीचे विराजमन रहती हैं उस कलश में एक बेल पत्र डालकर राद बर रखकर उस जल को पूरे घर में घुमा कर उस नीम के पेड़ के नीचे समर्पित कर दीजिये माहराज घर में भय लगना बंद हो जाएगा कोई बड़ी बीमारी आपको घेरेगी नहीं और उस बीमारी से उस रोग से आप मुक्त पाएगे वो मिमारी आपको घेर नहीं कर दो कल श्री शिवाय नमस्तो भ्यंग